Gulbarga district incharge minister Priyank Kharge ji के जन्मदिन के मौके पर मुख्तलिफ government school में कुल दस हज़ार स्टूडेंट्स के लिए स्कूल विजिट कर KANDMANI के नाम से eye checkup camp organise किया गया है, जिसमें कुल 600 बच्चों को स्पेक्स यानी चश्मा लगाने की सख्त ज़रूरत महसूस हुई है और 15 स्टूडेंट्स का हॉस्पिटल में इलाज करवाना पड़ रहा है। 22 नवंबर को प्रियांक खड़गे का जन्मदिन है और हर साल प्रियांक खड़गे के फॉलोअर्स, वेल विशर्स और दोस्त गरीबों की मदद कर जन्मदिन सेलिब्रेट करते आ रहे हैं। इस मौके पर Gulbarga शहर में Shrawasti Trust के chairman doctor Kiran Deshmukh, trustee Mazhar Alam Khan, Praveen Patil Harwal और दीगर जिम्मेदारों ने कहा, Minister Priyank Kharge के जन्मदिन की खुशी में पिछले आठ दस दिनों से mega eye checkup camp government schools में चल रहा है, जिसमें कुल दस हज़ार स्टूडेंट्स का eye checkup किया गया है। डॉक्टर किरण देशमुख, मजहर आलम खान और प्रवीण पाटिल ने प्रेस मीट कर कहा, कुछ साल पहले तक प्रियांक खड़गे का जन्मदिन बेंगलुरु में काफी बड़े पैमाने पर सेलिब्रेट किया जाता था, जिसमें मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से लोग शामिल होकर जश्न मनाया करते थे। लेकिन प्रियांक खड़गे ने पाँच छह साल पहले जन्मदिन पर फजूल खर्च करने पर मना करते हुए गरीबों की मदद करने की गुजारिश की। तब से लगातार जन्मदिन के मौके पर ऐसे प्रोग्राम्स कंडक्ट किए जाते हैं, जिससे गरीब आवाम तक फायदा पहुंचाया जा सके। Gulbarga में Shrawasti Trust के जरिए कुछ सालों से कॉरपोरेशन सफाई कर्मचारियों को सेफ्टी ड्रेस डिस्ट्रीब्यूट करना, blood donation camp government school के बच्चों को बुक्स, पेन और दीगर चीजें डिस्ट्रीब्यूट करना, आशा वर्कर्स को कुकर डिस्ट्रीब्यूट करने के अलावा last year cricket tournament organise किया गया था, जो काफी सक्सेसफुल रहा है। और इस साल Shrawasti Trust के जरिए काफी बड़े पैमाने पर KANDMANI के नाम से eye checkup camp organise कर कुल दस हज़ार स्टूडेंट्स का स्क्रीनिंग किया गया, जिसमें 600 स्टूडेंट्स को स्पेक्स यानी चश्मे की सख्त जरूरत है। और इन तमाम 600 स्टूडेंट्स के लिए 22 नवंबर के दिन Rang Mandir में स्पेक्स डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम रखा गया है। डॉक्टर किरण देशमुख, मजहर आलम खान और प्रवीण पाटिल ने इस प्रेस मीट के जरिए तमाम डिटेल बताई। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें।
आज Shrawasti Trust के तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप सबका स्वागत है। मैं Shrawasti Trust का चेयरमैन डॉक्टर किरण देशमुख बोल रहा हूँ। मेरे साथ हमारे ट्रस्टी डॉक्टर श्री मज़हर आलम खान साहब है, श्री प्रवीण पाटिल हरवाल सर है और हमारे फारूक हुसैन मनियाल जी है, डॉक्टर सिद्धार्थ पुरवार है और हमारे साथ आज ईरन्ना चड़की और शकील सरडगे है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि 22 तारीख को हमारे नेता Gulbarga district incharge minister Shri Priyank Kharge ji का birthday है और कई सालों से उन्होंने birthday एक ग्रैंड सेलिब्रेशन, क्योंकि हज़ारों के तादाद में बेंगलुरु जाते थे उनको विश करने के लिए, तो एक बहुत ही ग्रैंड सेलिब्रेशन होता था। लेकिन कई सालों से उन्होंने अपना birthday ऐसा एक ग्रैंड वे में बनाना छोड़ के उनके चाहने वालों को एक रिक्वेस्ट किया है कि उनका birthday अगर सेलिब्रेट ही करना चाहते हैं तो एक कोई गरीबों को या फिर ऐसा कुछ सोशल वर्क करके उनका birthday सेलिब्रेट किया जाए। तो उसी तरह हम पिछले चार पाँच साल से हम हमारा जो टीम है वो ऐसे कई सारे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करके उनका birthday सेलिब्रेट कर रहे हैं। जैसे कि स्कूल में नोटबुक्स देने का हो या फिर हेल्थ कैंप या फिर आंगनवाड़ी जो वर्कर्स है उनके लिए साड़ी दिए हैं, पौर कार्मिकों को कपड़े दिए हैं। और लास्ट टाइम बहुत ही बढ़िया तरीके से एक स्पोर्ट्स क्रिकेट टूर्नामेंट भी हम ऑर्गेनाइज किए थे, जिसमें अराउंड 177 टीम्स आए थे। अ, तो उसी इसमें हम सब लोग बैठ के इस बार उनका birthday के लिए एक नया प्रोग्राम करेंगे बोल के हम लोग ने सोचा और हम लोगों ने एक KANDMANI बोल के प्रोग्राम हमने डिसाइड किया है। ये प्रोग्राम में हम government school में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको फ्री वहाँ तक उनके डोर स्टेप उनके स्कूल को जाके फ्री उनको आई टेस्टिंग करना और उनको एक स्पेक्स फ्री में डिस्ट्रीब्यूट करना बोल के हम लोगों ने एक डिसाइड करके Gulbarga में एक हफ्ते से ये ऑलरेडी प्रोग्राम्स चालू है और अराउंड 27 टू 28 स्कूल्स में हमने नियरली दस हज़ार बच्चों को ये हमने स्क्रीनिंग किया है, प्राइमरी स्क्रीनिंग। उसमें ऑप्टम हमारे एक सौ से ज़्यादा हमारे वॉलंटियर्स और हमारे लीडर्स, उनमें यूथ लीडर्स उसमें पार्टिसिपेट किया है। उसके साथ एक पंद्रह लोगों का ऑप्टोमेट्रिस्ट का टीम भी पार्टिसिपेट करके अ, अभी थोड़ा का सेकेंडरी स्क्रीनिंग बाकी है, लेकिन जितने भी सेकेंडरी स्क्रीनिंग हो गए एक सात हज़ार आठ सौ लोगों का, उसमें 572 लोगों को स्पेक्स लगा है और एक 22 टीचर्स भी है उसमें जिन्होंने अब तक आई टेस्ट नहीं किया था, तो उनको भी हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। और एक 15 लोग उसमें स्टूडेंट्स को हायर इन्वेस्टिगेशन के लिए हॉस्पिटल को हमने टाई अप जिसके साथ किया था, दृष्टि हॉस्पिटल, वहाँ पे कुछ अगर हायर इन्वेस्टिगेशन ज़रूरी है वहाँ पे हमने रेफ़र किया है, उसका भी हम कॉस्ट दे रहे हैं। तो इस तरह आ, हम क्योंकि कोविड के बाद हमने एक बहुत सारे स्टडीज़ देखे हैं जहाँ पे स्कूल के बच्चों को, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्क्रीन टाइम उन्होंने दो तीन साल आ, किया था, तो इसलिए उनका स्पेक्स बहुत ही कॉमन हो गया है। तो और यूजुअली क्या होता है, बच्चों में वो अवेयरनेस नहीं रहता, उनको मालूम नहीं होता है, जो उसके लिए उनका पढ़ाई लिखाई पे भी ये होता है, असर पड़ता है। तो इसलिए ये कॉन्सेप्ट हमने लाके ये पूरा कार्यक्रम किया है। और बाईस तारीख को Rang Mandir में इलेवन थर्टी मॉर्निंग को हम ये पूरा बहुत ही बड़ा एक डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम कर रहे हैं। तो यहाँ पूरा हमारा टीम रहेगा और पूरे हम जितने भी यहाँ के लीडर्स हैं उनको इनवाइट किया है। तो हम लोग हमारे पूरे टीम के तरफ से आप सबको वहाँ इनवाइट करते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं कि ऐसा एक जो प्रोग्राम है उसको सपोर्ट करें बोले।
हैं। जैसे कि अभी अभी प्रियंक हमारे किरण देशमुख साहब ने बताया कि ये एक बार हमने कारपोरेशन के पोर कार्मिक को पूरे उनके जितने भी जो ग्लोव्स होते हैं, उनके जो ड्रेस होते हैं, जो उनके सेफ्टी के लिए होते हैं, उन तमाम लोगों को हमने एक साल वो दिया था। फिर एक साल हम स्कूल्स के बच्चों को उनके बुक्स, पेन्स जो भी अवेलेबल करना है वो तमाम चीज़ें किए थे। और उसके अलावा कई ऐसे चीज़ें ब्लड ब्लड डोनेशन कैंप्स किए थे। आशा वर्कर्स को कुकर्स दिया गया था। कई ऐसे काम किए थे। और लास्ट ईयर आप लोगों ने देखा है कि हमने क्रिकेट टूर्नामेंट एक Gulbarga डिस्ट्रिक्ट लेवल पे क्रिकेट टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया था, जिसमें 177 टीम ने पार्टिसिपेट किया था। वो भी एक बहुत बड़ा मेगा इवेंट हुआ था, उसमें भी तमाम लोग पार्टिसिपेट किए थे। तो इस बार हम तमाम लोगों ने बैठ के प्रियंक खड़गे टीम ने बैठ कर ये सोचा है कि इस बार कुछ अलग किया जाए जो लोगों को, बच्चों को बेनिफिट हो। क्योंकि हमारे डॉक्टर साहब का एक ऐसा सोच था कि कोविड होने के बाद से बच्चों के आई साइट्स बहुत लोगों, बहुत बच्चों के ख़राब हुई है। ख़ास तौर से जो गरीब बच्चे हैं, जिसे पता नहीं चलता है कि उनकी आई आई साइट ख़राब है नहीं है, सर में दर्द होता है तो वो वैसे ही बर्दाश्त कर कर रहते हैं और उनके माँ बाप भी बताने की सलाहियत नहीं रखते। तो वैसे बच्चों को हम डोर तक जाकर उन बच्चों को टेस्ट कराने की सोच रहे थे। तो उसी ज़िमन में हम तमाम लोग ये सोचे हैं कि ख़ास तौर से जो government schools रहते हैं और एडेड स्कूल्स, जो ख़ास तौर से गरीब बच्चे सबसे ज़्यादा वहाँ पर जाते हैं, उन बच्चों को हम टेस्टिंग किया जाए। तो ये सोच कर पिछले 10 दिन से, 8 से 10 दिन से हम तमाम स्कूल्स को कांटेक्ट किए हैं और स्कूल्स को जा रहे हैं कंटिन्यूस। और उसमें हमारे ख़ास तौर से यूथ कांग्रेस के जो लीडर्स हैं हमारे, उसमें सबसे ज़्यादा उनका बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा है कि उनकी उनकी टीम जो हर स्कूल में सौ दस दस बच्चों की टीम उन, उन उन्होंने ऑर्गेनाइज कर कर जो काम किया है, ये बहुत सराहनीय काम है और बहुत बड़ा काम है। उसके साथ एक पंद्रह ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जो उनके साथ में रहकर जो प्राइमरी टेस्टिंग किए हैं वो लोग, मैं समझता हूँ तकरीबन दस हज़ार बच्चों को प्राइमरी टेस्टिंग की गई है। उसके बाद सेकेंडरी टेस्टिंग, फिर एक बार सेकेंडरी टेस्टिंग ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के साथ मिलकर कर, करने के बाद ये पता चला है कि अराउंड हम लोगों ने 28 स्कूल्स को ये करवाया है। जो जितने भी छोटे और बड़े स्कूल्स मिलाकर 28 स्कूल्स में 10,000 बच्चों को हमने टेस्ट की है। उन उन स्कूल्स में जब टेस्ट करने के बाद लोगों का ऐसा ख्याल था, जो बेंगलुरु से हम जिसको कांटेक्ट किए थे वो टीम का ऐसा ख्याल था एक आध परसेंट बच्चे निकलेंगे उसमें, मगर यहाँ जब टेस्ट किए तो around five six five to six hundred बच्चों को स्पेक्स लग रहा है। और ऐसे और तीन चार स्कूल बाकी हैं जिसकी सेकेंडरी टेस्टिंग चल रही है, वो भी एक दो तीन दिन में वो भी हो जाएगा। मैं समझता हूँ उसमें भी और निकलेंगे। तो अराउंड सिक्स हंड्रेड बच्चे स्पेक्स लग रहे हैं उन तमाम बच्चों को। और उसमें जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया, उसमें एक पंद्रह सोलह बच्चों को उनके आई साइट बिल्कुल ख़राब हैं तो उनको रेफ़र किया गया है। हमारा जो टाई अप दृष्टि हॉस्पिटल के साथ है उनको रेफ़र किया गया। उनका जो भी खर्चा है हम हमारे ट्रस्ट की तरफ से हम बेयर कर रहे हैं। तो मैं ख़ास तौर से आप तमाम लोगों को यहाँ बुलाने की वजह ये थी कि हम ट्वेंटी सेकेंड को ये इन तमाम बच्चों को हम स्कूल से लेकर आकर यहाँ Rang Mandir में इन स्पेक्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। तो आप तमाम लोगों से ये रिक्वेस्ट है, उस दिन वहाँ पर आकर हमारे इवेंट को अगर अच्छी तरह से कवर करेंगे तो ये मैसेज दूसरे लोगों को भी जाएगा कि birthday के मौके पे हम लोग ये बच्चों का ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम हम हमें उम्मीद है कि हम आप तमाम लोग हमें उस दिन भी सपोर्ट करेंगे और इसको भी आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस ये बुलाई गई, इसको भी आप अच्छी तरीके से इसको अपने अपने पेज से, से इसको डालेंगे, ऐसा मुझे उम्मीद है। हमारे लीडर के कहने पर हम तमाम लोगों ने ये कर रहे हैं। उस ये सिर्फ हम लोगों ने ये कर रहा है और दूसरे हमारे दूसरे लोग जो चाहने वाले हैं, अलग-अलग कई एक प्रोग्राम ट्वेंटी सेकेंड को सिटी में हो रहे हैं। तो ये बहुत फलाह का काम जो लीडर की एडवाइस पे हो रहा है, मैं समझता हूँ बहुत बेहतरीन काम है सिटी में ट्वेंटी सेकेंड को आपको दिखने में आएगा। ये एक हम बेंगलुरु के एक जो हमेशा से जो आई टेस्ट ये करते हैं, लास्ट टाइम Priyank Kharge साहब ने इसको चितापुर में करवाया था, दृष्टि हॉस्पिटल से टाई अप कर कर, तो वही टीम को हम, हम लोगों ने हायर किया है। वो टीम यहाँ पर, वो टीम दृष्टि हॉस्पिटल को टाई अप की है। तो उनके थ्रू हम पंद्रह हमारे पास जो आए थे, जो पंद्रह ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट थे जो टेस्टिंग में आए थे, पहले उन्होंने आकर हमारे जो यूथ कांग्रेस के जो लीडर्स हैं उनको ट्रेन किया है जो प्राइमरी टेस्टिंग के लिए। पहले हमारे जो यूथ कांग्रेस के लीडर्स हैं उन्होंने स्कूल्स को जाकर बच्चों को प्राइमरी टेस्टिंग की है। उसमें से सेलेक्ट कर कर जब ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आते हैं तो उनको है ना एक स्कूल से 300-400 बच्चों को अलग आइडेंटिफाई कर कर वो उन्होंने आने के बाद उनको टेस्टिंग करें। ये इसलिए किया गया है क्योंकि ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जब आएंगे तो 800-900 बच्चों को टेस्ट करने से बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा। तो इसलिए हमारे जो यूथ कांग्रेस के जो लीडर्स हैं वो बहुत बेहतरीन काम किए हैं। वो प्राइमरी टेस्टिंग पूरा उन्होंने किया है। जब ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट की जब टीम सेकेंडरी इसके लिए आई थी तो उनको बहुत आसान हुआ है वो टेस्ट करने में, इसलिए हमको ये सब चीज़ों करने में बहुत आसान हुई।
तमाम हमारे साथ ट्रस्ट के लोग और हमारे यूथ कांग्रेस के टीम, जिन्होंने बहुत मेहनत करके इस जो प्रोग्राम है KANDMANI, उसको सक्सेस करने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। आपको सभी को मालूम है, अभी हमारे डॉक्टर साहब और खान साहब जो बोले, ये प्रोग्राम KANDMANI के नाम से हम लॉन्च कर रहे हैं on the occasion of Priyank Kharge साहब के जन्मदिन के मौके पर। इसका उद्देश्य ऑलरेडी हमारे डॉक्टर साहब और खान साहब बोले हैं। ये बहुत सोच समझ के ये प्रोग्राम हमने कर रहे हैं, क्योंकि Priyank Kharge साहब ऐसा नेता है जो Karnataka में गरीबों के बारे में हमेशा सोचते हुए कुछ ना कुछ करना चाहिए, गरीबों के लिए सोचने वाले एक ही नेता है। उन्होंने बहुत सालों से अपने जन्मदिन सेलिब्रेट करने का तरीका बदल दिया है। मेरा एक रिक्वेस्ट है, ये जो Priyank Kharge साहब जो कर रहे हैं, इसी तरीके से हमारे तमाम जो नेता है, हमारे Karnataka में हो, भारत में हो, गरीबों के लिए उनके जन्मदिन के मौके पर कुछ ना कुछ करने का सोचे तो बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। ये प्रोग्राम के बारे में तो खान साहब और डॉक्टर साहब पूरे बोले हैं। मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ तमाम Gulbarga के लोगों से और आपके माध्यम से उनको कहना चाहता हूँ, Priyank साहब जो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे सभी को रिक्वेस्ट करे हैं कि जन्मदिन उनका सेलिब्रेट एक गरीब से गरीब लोगों को हेल्प करने का आपके हाथ से कितना होता है वो करिए बोल के मैं सभी को रिक्वेस्ट करता हूँ। उनके जन्मदिन के मौके पे तमाम Gulbarga शहर में आपके हाथ से कितने गरीब लोगों को हेल्प करना होता है, हेल्प कीजिए। और आप लोगों को भी ट्वेंटी सेकेंड को आप आके वो प्रोग्राम सक्सेसफुली करने के लिए आपका सपोर्ट चाहिए हमको। मैं आप लोगों को इनवाइट करते हुए मेरा बात ख़त्म करता हूँ। Thank you.